स्टेज़ पे कॉंग्रेस पार्टी के सब सीनियर नेता Aww am था ता बाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका यह वहां बहुत-बहुत सुवागत नमस्कार वेधिक बिदुन नायकुल अंदर की प्रियमाईन कॉंग्रेस कार्य करतेल की अक्कलू, चल्यल्लू, अन्नलू, तम्मुल्लू, प्रेस मीडिया वन्द अंदर की स्वागतं बलुक्तुन्दानू कुछ दिनों से ये भारत जोडो यात्रा, तमिल नाडू से केरला, केरला से करनाटक, करनाटक से आंदरा और अब तेलंगाना तक पहुँची है और ये तेलंगाना के बाद महराष्ट्रा, मध्यप्रदेश, राजस्तान, कश्मीर तक जाएगी इस यात्रा में आपको कहीं भी नफ्रत और हिंसा नहीं दिख सकती मारपीत, गालियां ये इस यात्रा में आपको नहीं सुनाई देंगी, नहीं दिखाई देंगी कोट्ट कोड़ंगानी, ये वरनी थिट्ट कोड़ंगानी, यात्र लो यकड़ा में कऊ पड़दू नदी जैसी यात्रा है, इसमें सब धर्म के लोग, सब जात के लोग, हुजुर्ग लोग, युवा, महिला, सब एक साथ चल रहे हैं नदी लागा यी यात्रा प्रवेश्ट उन्दी, अन्नी मतालू, कुलालू, अन्नी वयसलू, अंदर उड़ा यी नदी लागा प्रवेश्च मुंदुक पोथुन नारू दक्का लगता है, भीड में कोई गिर जाता है, एक दम जन्ता उसे उठा देती है यपुडन्न यवरन्न यी यात्रलो, खिद्द पड़ते, अंदरू कल सी लेपी, मुंदुक तीशक पोए, बरी आउपड़तुन न अंदर की जैसे जब हम तलंगाना के अंदर आ रहे थे, बहुत भीड थी, धक्का मुक्की हो रही थी, उत्तम रेडी जी गिर गए और एकदम, भीड ने उत्तम रेडी को मैंने देखा, एकदम उठा दिया तो भाईयों और बहनों, ये जो यात्रा है, ये सच्चा हिंदुस्तान है जहां सब लोग एक दूसरे की मदद करते हैं हम साथ-ाथ घंटे चलते हैं, और जो भी आता है, उसकी बात सुनते हैं किसान, मजदूर, युवा, माताएं, बहने, जो भी हमारे पास आता है, हम उनकी बात सुनते हैं शिकायत करते हैं, तो भी सुनते हैं और साथ-ाथ घंटे सुनने के बाद, हम पंदरा मिनट बाशन करते हैं जो राजनेता होता है, उसको जनता की आवाज सुननी चाहिए आज, BJP के लोग, RSS के लोग, PRS के लोग, जनता की आवाज को दबा रहे हैं BJP और RSS भाई को भाई से लड़ा रहे हैं लोगों को डरा रहे हैं हिंसा फेला रहे हैं यह सच्चा हिंदुस्तान नहीं है भाई और बहनों इसलिए हिंसा के खिलाव, नफरत के खिलाव, हमने यह भारत जोडो यात्रा शुरू की है 3500 किलोमेटर चलेगी और इस यात्रा को कोई शक्ति नहीं रोक सकती यह कश्मीर पहुँचेगी के यह कश्मीर, मो स्रीने गहरत्न hour पहुचेगी यह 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 कश्मीर लो स्रीना गर्चेग तएमूं जो हिंदुस्तान की आवाज को दबा सकती है रास्ते में तेलंगाना की जंता से बात्चीत हो रही है किसानों से बात करने का मौका मिल रहा है युवा हमारे साथ चल रहे हैं वो अपनी समस्या के बारे में बोल रहे है जो चोटे वियापारी हैं हैं अपनी बात हमें बताई तो उन्होंने जो कहा मैं आपको बता देता हूं युवाव से बात होती है मैं पहला सवाल पुछता हूं क्या पढ़ रहे हो और कहां पढ़ रहे हो कहते हैं कि तेलंगाना में सरकारी स्कूल सरकारी कॉलेज़ और युनिवर्सिटीज सारी की सारी प्राइवेटाइज किये जारी है ते मां गेट्वंटी उद्योगाल लेवु अवकाश लेवन जेप्चेप्टनार। तो क्या करते हो डिलिवरी का काम करते हैं मगर जिस चीज को हमने पढ़ा उसका हम फाइदा नहीं उठा पा रहे ते लंगाना में रोजगार नहीं मिलता मगर फीज देनी पढ़ती है और जो रिइंबर्समेंट सरकार ने करना था वो सरकार ने बंद कर दिया है तो लाकों युवा आज कलंगाना में बेरोजगार है हैंडलूम वर्कर से बात करो छोटे वियापारियों से बात करो पहला सवाल जी एसटी का होता है और दूसरी बात नोट बंदी की होती है है रंडो विश्व नोट रद्दूल विश्व टी मॉनिटाजिशन गुड़ा आवेद वेक्तन जेस्टनारों हैंडी क्राफ्ट की इंडस्ट्री को तेलंगाना में जी एसटी लागू करके खतम कर दिया है हैंडी क्राफ्ट वू चेने तपनल पाई मुदटि सारी जी एसटी विदिंची वाल लिपन्दी वेट्थनारों और मैंने कल अपने बाशन में कहा जैसे ही कॉंग्रेस यहां पे सरकार बनाएगी वैसे ही हैंडी क्राफ्ट में हम जी एसटी का कॉंपन्सेशन हैंडी क्राफ्ट वर्कर और इंडस्ट्री को दे देंगे मेंयों प्रबुत्तों लो राबोतन लो में ब्रबुत्तों लो रागा ने हैंडी क्राफब्सू, चेने तो पनल पाई GST की कंपंञ्सेशं लो गॉतन लो भाईव और बेनो रोजगार की बात मैंने कही रोजगार गायब क्यूं हुआ ये आपको समझना है और बहुत सारे चोटे वियापारियों ने दुकानदारों ने मुझे ये बात बोली है इन सड़कों पे जैसे ही नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी की और गलत GST लागू की सारे गे सारे चोटे वियापारी स्मॉल और मीडियम बिजनेस चलाने वाले उनके बिजनेस बंद हो गए नरेंद्र मोदी गारू नोट ला रद्दू प्रक्रिय चेशन पर संदी चिन्द व्यापारों लगी बद्ध्य तर्गति व्यापारों लगी वारी बिजनेस लुचाला तीव रंगा देबदी ने ये पी मनव येश्टनारों नोट बंदी और GST पॉलिसी नहीं है ये चोटे व्यापारियों को स्मॉल और मीडियम बिजनेसेज को और किसानों को खतम करने के हतियार है नोट बंदी गानी GST गानी पॉलिसी कादू चिन्द व्यापारों लगी राइटल नी चंपे से प्रक्रिय ने मनव येश्टनारों चोटे व्यापारी मॉल और मीडियम साइज बिजनेस देश को रोजगार देते हैं चिन्द व्यापारों मीडियम साइज बिजनेस लो देशं लो उद्योगालों कल्पिंचे प्रक्रिया और वो रीड के अटी नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी जी एस्टी और कोविट के समय जो एक्शन लिया इन तीन काम करके खतम कर दी इसलिए तलंगाने के युवाँ को हिंदुस्तान के युवाँ को रोजगार नहीं मिल रहा है हमारी सरकार यहां आएगी तो जो छोटे वियापारी हैं स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाने वाले लोग हैं किसान हैं मज़ूर हैं उनके हम पूरी मदद करेंगे और एक बार फिर उनका जो बिजनस है वो चालू करवाएंगे और मैं आपको बता रहा हूं यह जो प्राइवर्टाइजेशन हो रहा है स्कूल का, कॉलेज्ज का, युनिवर्सिटीज का इस्को हम बंद करेंगे और सरकार का पैसा फिर से पबलिक एजुकेशन में, युनिवर्सिटीज में, स्कूल्स और कॉलेज्ज में डालेंगे एक तरफ एक तरफ बेरोजगारी और दूसरी तरफ महंगाई नरेंद्र मोदी जी कहते थे हर साल तो करोड युवाओं को रोजगार देंगे आज रोजगार के बारे में ना नरेंद्र मोदी ना आपके चीफ मिनिस्टर एक शव्द बोलते हैं आपके चीफ मिनिस्टर तो 24 गंटा उनकी बूमी पोर्टल को देखते रहते हैं हर रोज देखते हैं मेरे हाथ चीफ मिनिस्टर के हाथ तेलंग आना की कितनी जमीन गई प्रती रोज आदरनी पोर्टल लो यंत बूमी उचिंदी पोई ने विश्व गमनिस्टर तडू हर रात उनको रिपोर्ट मिलती है कितनी जमीन उन्होंने दलितों से चीनी कितनी आधिवासियों से चीनी कितनी गरिबों से चीनी प्रदिरातरी एपोटल दोरा दले तुलोगिरिजन अदि वासल इंची यह न भूमु लाकूरण वातनिक दलुस्तु लदी यह जो भूमी पॉटल है इनका इसका क्या नहां में भूमी पॉटल करूद दरनी पॉर्टल दरनी पॉर्टल जो इनका है जो बनाया है हमारी सरकार आएगे तो इसको टाइट करेंगे कहा किसकी जमीन गई सब पता लगाएंगे और जो दलेतों आदेवासियों और गरीब लोगों की जमीन चीनी गई है वो उनको वापस दिल्वाई जाएगी और सिरफ जमीन वापस नहीं दी जाएगी उनको जमीन का हक दिया जाएगा कि वो अपनी जमीन पर अगर उनको बैंक लोन लेने की जरुवत हो तो वो बैंक लोन ले पाएं आजकल उनको सहुकारों से बैंक लोन लेना पड़ता है 25 परसंट इंट्रेस्ट देना पड़ता है अब हजार रुपय का हो गया है कुछ तो बोल दीजिये पेट्रोल सत्तर रुपय का होता था नरेंद्रमोधी हर भाष्ण में कहते थे सत्तर रुपय का हो गया अब सो रुपय का हो गया नरेंद्रमोधी कुछ नहीं बोलते पाईयों और बेनों मैं लोकसभा में में मेंबर ओ पार्लमेंट हूँ नेनु लोकसभा लो मेंबर ओ पार्लमेंट रिश्व मिक तेलसू और मैं आपको बताना पिटिना टियारस पार्लमेंट लो मद्द तू पलक तू नदी जो भी पीजेपी चाहती है चाहे वो किसानों का बिल हो कुछ भी हो बस इशारा देना पड़ता है टियारस काम शुरू कर देती है पीजेपी पार्लमेंट लो ये पिल्लू प्रवेश पिटिना रही तुला चुनाओ के समय ड्रामा होता है मगर मिलकर काम करते हैं एलेक्शन लोपन मात्र में बीजेपी टियारस इदो ड्रामा लुचेस तरू ठतिमस हमें लोग वाड़ो कल सुनर मातने माना ये तुनाओ आता है सो दो सो करोड रुपे दोनों डाल देते हैं एलेक्शन सु रांगे ने बीजेपी टियारस चेरी वंदल वंदल कोट कर्च बेटतरू जहां भी गोवा में बाकी प्रदेशों में कॉंग्रेस पार्टिये वहां पे बीजेपी पैसा देके तरकारें गिरा देती है बीजेपी आक्रम संपदार पाइसल कर्च बेटी प्रबुत्वानी कूल चेस तरू बाई और बैनों यह जो पैसा बाठते हैं चुनाओं में यह किसका पैसा है यह आसमान से तो नहीं गिर रहा है बाई और बैनों यह ब्रश्टा चार का चोरी का पैसा है आपके जेब में से निकाला जा रहा है यह काम टी आरेस और बीजेपी मिलके करते है और राजनेती चुने हुए लोगों ले के लिए करते हैं चुने हुए दो तीन इनके मित्रों के लिए करते हैं हिंदुस्तान के लेवल पर नरेंद्र मोधी के तीन चार मित्र हैं हिंदुस्तान के सारे के सारे बिजनेस नरेंद्र मोधी जी ने उनको पकड़ा दी हैं बारत देशनलों मत्तों व्यापारबंत गुडा आयना मुग्गुर नलगुर मित्रों की अपजय पिंडू अगरिकल्चर हो फर्टिलाइजर हो जो भी यह करना चाहते हैं खुली छूट है और यहां पर जो आपका शिक्षा का पैसा है स्वास्त का पैसा है जो आपको मिलना चाहिए वो इरिगेशन प्रोजेक्स के तुरू आपके चीफ मिनिस्टर अपने जेव में डालते रहते हैं घंटा वीद्या वइध्या मीधा कर्चु पेट्टाल सिनन सुम्म नी मुक्यमद्री इरिगेशन मीधा एद्दू कर्चु पर्टा अंटे अडला कमिशन लकोसाँ लँचा लकोसाँ एक तरफ धरनी पोटल दूसरी तरफ इरिगेशन प्रोजेक्ट्ट्ट्ट्ट्тов सुभए वो इर्रिगेशन प्रोजेक्ट देखते हैं शाम को धरणी प्रोटल भुद्र पुडा, इर्रिगेशन प्रोजेक्ट लो, कमिशन लो, रात्री पूटा धरणी पूटल तो इसलिए हमने यह यात्रा शुरू की है इस लिए दीनकों समय में वहनों यात्र बुदलबेटी नमू पेरोजगारी के खिलाफ, मेहंगाई के खिलाफ और भारत को जोडने के लिए निरुद्यों के समस्य के विटरे केगा परीहों तुन पार्भ भारत देशा नी कला पड़ान की और देखिए अभी साथ बज गए हम छे बजे आज शुरू किये हैं 25 किलोमेटर चले हैं 25 किलोमेटर नर्ची नमो नई साइ 26 किलोमेटर नर्ची नमो मगर अजीब सी बात है देखिए उत्तम जी का चेहरा देखिए ये रेटी जी का चेहरा देखिए रेवंद का मेरा चेहरा देखिए ये अजीब सी बात है कि इन चेहरों पर थकान नहीं दिखरी क्यूं क्यूंकि हम अपनी शक्ति से नहीं चल रहे हम आपकी शक्ति का प्रयोग करके चल रहे आपके प्यार से आपकी शक्ति से हम आगे बढ़ रहे हैं इसके लिए आप सबको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिद नमस्कार जैहिन जवर जढ़ ज 저र् जोर्डडर